Good morning class 2. How are you all? I hope you all are fine and healthy. So class 2, please take out your Hindi grammar book यानी व्याकरण वाटिका। ठीक है, इसमें हम पेज नंबर 44 पे आएंगे, डेट लगाओगे, आज है 21 जनवरी 22, ठीक है, यानी two one dot one dot two two, ठीक है, twenty first of Jan twenty twenty two, C W शुक्रवार। आज हम पढ़ेंगे शब्द समूह के लिए एक शब्द, यानी one word for many words. ठीक है, हम लास्ट क्लास तक उल्टे अर्थ वाले शब्द ये मैंने आपको करवा दिया था, मैंने आपको इसका नोटबुक वर्क भी शेयर किया था। आज हम पढ़ेंगे one word for many words, यानी शब्द समूह के लिए। शब्द समूह यानी यहाँ पर कोई समूह होगा उसके लिए वन वर्ड। ओके, तो कभी-कभी हम अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखते हैं। ठीक है, तो देखेंगे अभी ये क्या होते हैं। पहले मैं आपको वीडियो से समझाती हूँ, उसके बाद हम बुक वाला पढ़ेंगे।
तो चलो हम देखते हैं अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। तो आप सब लोग रेडी हो ना? चलो देखते हैं स्टोरी की हेल्प से। ओके, तो चलो अभी हम ले चलते हैं आपको अनेक शब्दों के लिए शब्द वाली दुनिया में, यानी एक ही शब्द में हम उसे बोलेंगे। तो देखो यहाँ पर कितने सारे चित्र हैं। चित्र बनाने वाला, गाना गाने वाला, देश की रक्षा करने वाला और खेती करने वाला। तो अभी तो मैम ने इतनी लंबी लंबी लाइंस बोली है, यानी इतने लंबे लंबे वाक्य बोले। तो चित्र बनाने वाला चित्रकार, ठीक है, गाना गाने वाला गायक, देश की रक्षा करने वाला सैनिक, खेती करने वाला किसान। अब उसके लिए मैंने छोटा सा एक शब्द बना दिया। तो इतने सारे अनेक शब्दों के लिए मैंने सिंपल सा एक ही शब्द चुना, जैसे जो चित्र बनाए चित्रकार, जो गाना गाए गायक, जो देश की रक्षा करे सैनिक, जो खेती करे किसान। तो मतलब मुझे इतना सारा वाक्य नहीं बोलना पड़ेगा। अगर मैं किसान बोलूँगी तो आपको पता चल जाएगा कि जो खेती करता है। तो अनेक शब्दों के लिए एक शब्द ऐसे होते हैं। अब इसका हम प्रयोग देखते हैं। चलो अभी मैं आपको इसका प्रयोग बताती हूँ कि आप वो कैसे करोगे और उसमें हम क्या-क्या देख सकते हैं। तो जब भी, भी हम अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का प्रयोग करते हैं तो उससे हमारा जो वाक्य है यानी जो हमारा शब्द है वो प्रभावशाली बनता है। ठीक है, यानी कम शब्दों में उसे हम प्रभावशाली बना सकते हैं। तो अभी चलो देखते हैं। जो पढ़ाता है अध्यापक, घोड़े पर सवारी करने वाला घुड़सवार, ठीक है, घोड़े के रहने का स्थान अस्तबल, ओके, और देखें जिसकी तबीयत ठीक नहीं है बीमार, भेड़ बकरियों को पालने वाला बताओ, गडरिया। पक्षियों का घर, घोंसला, ठीक है। जो मांस नहीं खाता, शाकाहारी। जैसी मैं शाकाहारी बोलूँगी तो आपको पता चल जाना चाहिए कि जो मांस नहीं खाता। जहाँ छात्र पढ़ते हैं विद्यालय। जो बीमारों का इलाज करता है चिकित्सक या डॉक्टर भी बोल सकते हो। जिसे देखकर डर लगे डरावना, ओके। जो चित्र बनाता है चित्रकार, ये हम पहले बता चुकी हूँ मैं। जो भारत का रहने वाला हो भारतीय, है ना। ऐसे खूब सारे शब्द होते हैं। जो किसी से ना डरे निडर, ठीक है। जिसे भूख लगी हो बताओ भूखा। और लालच करने वाला लालची। और देखते हैं जिसमें दया होए, यानी जो दयालु है, यानी दयालु इंसान। तरह तरह के रंगों वाला रंग बिरंगा। और जो मांस खाता है मांसाहारी। और देखें जहाँ पुस्तक रखी जाती है पुस्तकालय। और जो आलस करता हो आलसी। जो आज्ञा मानता हो आज्ञाकारी। ओके, अभी हम देखते हैं बुक वाला पार्ट।
सो I hope आप सबको वीडियो समझ में आया होगा। अब जो हमारी बुक में दिया हुआ है ये मैं आपसे लाइव क्लास में डिस्कस करूंगी। जैसे जो खेती करता है किसान, जो चित्र बनाता है चित्रकार, जो सेना में काम करता है सैनिक, उन सबको क्या बोलते हैं सैनिक। जो मरीजों का इलाज करता है डॉक्टर, जो कपड़े सीलता है दर्जी, यानी उन सबके लिए एक पूरा एक शब्द होता है, उसे ही हम बोलते हैं शब्द समूह के लिए एक शब्द। तो यहाँ पर खूब सारे ऐसे हैं और कुछ है जो मैं आपको नोटबुक में भी करवाऊंगी बाद में। ओके, तो अभी आप आ जाएंगे पेज नंबर 45 पे। इसमें हमें करना है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखो। जो बीमार का इलाज करता है डॉक्टर, जो चित्र बनाता है चित्रकार, जो कपड़े सीलता है दर्जी, जो जूते ठीक करता है मोची, जो मिट्टी के बर्तन बनाता है कुम्हार, जो शिक्षा देता है शिक्षिका। ठीक है, मिलान करो। जो सेना में काम करता है सैनिक, जो पत्र बांटता है डाकिया, जो जो जल में रहता है जलचर, जो साथ में पढ़ता है सहपाठी, यानी हमारा क्लासमेट। ठीक है, अब हम पेज टर्न करेंगे, पेज नंबर 46 पे है शब्द बनाना। ठीक है, हाथ और साथी, तो यहाँ से मैंने क्या लिया, ह आ, और यहाँ से लिया मैंने लास्ट वाला, यहाँ का पहला और वहाँ का लास्ट, तो क्या बन जाएगा हाथी। वैसे ही यहाँ से हम ट ओ टो लेंगे और यहाँ से पी, जैसे एरो बना हुआ है ना वैसे ही आपको लेना है, तो टोपी। फिर यहाँ पे एरो कहाँ बना हुआ है, क आ का, और यहाँ से न कान।
च, उ, चू, फिर यहाँ से ड़ी, चूड़ी। इन शब्दों को उल्टा लिखकर पढ़ो। खीरा, राखी, उल्टा करोगे तो बन जाएगा। नाच, चना, बस, सब, राह, हरा, है ना? फिर चित्र देखकर शब्द लड़ी आगे बढ़ाओ। ये क्या है? बतख। अब यहाँ ये ख पे खत्म हुआ, इसको आगे बढ़ाओ, खरगोश। अब ये क्या है? शलगम। यहाँ से वापस चलो, मछली, लीची। फिर ये क्या हो जाएगा? चील, लड़की, कील, है ना? सो क्लास टू ये हमारा बुक वर्क था जो मैं आपको लाइव का क्लास में करवाऊंगी, ठीक है? मैं आपको इसका पीडीएफ भी शेयर कर दूंगी। इसके अलावा मैं आज आपको नोटबुक वर्क भी शेयर करूंगी एक पेज का, जो हमें हमारी हिंदी ग्रामर की कॉपी में करना है। ओके, तो चलो मैं एक बार आपको वो भी समझा दूं कि वो आप क्या है, मैं उसका भी पीडीएफ इसके साथ में भेजूंगी। ओके, वैसे तो ये सारा सारा वर्क आपको मैं अपने साथ में ही करवा दूंगी लाइव क्लास में। ओके, तो चलो मैं अभी आपको नोटबुक वाला वर्क दिखाती हूँ। ये रहा हमारा नोटबुक वर्क। हम डेट लगाएंगे, गृह कार्य लिखेंगे, शुक्रवार, फिर शब्द समूह, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखना। उसके बाद हम लिखेंगे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखो, जिसमें मैम ने आपको दिए हैं। पहला है जो कपड़े धोता है धोबी, जो बगीचे की देखभाल करता है, बताओ कौन होता है? माली। जो खेती करता है किसान, जो साथ में पढ़ता है सहपाठी, जो शहर में रहता है शहरी, ठीक है, और जो गांव में रहता हो ग्रामीण, जो मूर्ति बनाता है मूर्तिकार, जो चित्र बनाता है चित्रकार, ठीक है। तो इसके आंसर्स आप लोग लिखोगे, इसके सारे आंसर आपको हमारी इस बुक में मिल जाएंगे, और नहीं मिलेंगे तो भी मैम ने आपको इसके सारे आंसर ऑलरेडी बता दिए, ये आप अपने आप करेंगे, ठीक है। मैं इसका पीडीएफ भी शेयर करूंगी। ये एक ही पेज है जो हमें हमारी नोटबुक में करना है। Okay, so thank you class two, bye bye बेटा, टेक केयर।